शालिग्राम पूजन समाजवादी पार्टी के कार्याले में हुआ है पवन पांडे जी मौजूद है सपानेता क्या कुछ कहेंगे पूजन को लेकर भगवान केदारेश्वर महादेव का मंदरी टावा में बन रहा है उस मंदर के लिए प्रभू सालिग्राम की आज पूजा अर्चना यहाँ पर हमारे राष्टिय अधच आदर्णिय अखलेश यादोजी सांसर स्रीमती डिमपल यादोजी जया बच्चन जी आदर्णिय स्युपाल यादोजी सहित पूरी पार्टी के लोगों ने किया है हम सभी लोग प्रभू संकर जी से भगवान संकर जी से प्राथना करते हैं कि हमारे देश में उत्तर प्रदेश में तरक्की आए खुसाली आए जो अंतिम व्यक्ति है सबसे गरीब व्यक्ति है वो भी तरक्की के रास्ते पर जाए यही हम प्रभू संकर से प्राथना करते ह है और इस मंदिर के लिए हम अपने राश्टिया धजी को डेर सारी पधाई और सुप्तामनाई देना चाहते हैं कि भगवान भोले ना संकर महादेव जी का एक भब्य मंदिर इटावा में बन रहा है सभी नेता है स्वामी मौर्या नहीं दिख रहे हैं कि देखिए मैंने पहले का मैं फिर भी कह रहा हूं आस्था निजी विषया है आस्था पूजा पाठ डेवी देवता मानना नमना यह अपना निजी विषया है जिनकी आस्था थी वह आये उन्होंने पूजा पाठ किया भगवान संकर की आराधना की आप तो अईुद्य से आ चाहिए यह कोई जरूरी नहीं है कि आज जाओ कल जाओ हमारी स्रद्धा है हम जाएंगे प्रभूस्री राम का दर्सन करेंगे पूजन करेंगे और प्रभूस्री राम से इस बात की कामरा भी करेंगे कि हमारे देश को सुरचित रखें कि यारों का पेपर लीग हुआ है अब जो है जाँस के त्यारी हो रही है अचाहत बताएैये योगी जी जब से मुख मंत्री बने कहुंसा पेपर लिग नहीं हुआ है योगी जी कि सरकार में सारे पर लिख ददरते हैं कारून बेंसा धोस्त है लोग परिशान है नौज्वान के हाथ में कटोरहा कि सानगे आपक्टोरह नौज्वान के हाथ में कटोरह सब्सक्राइब रोजगार उने तो चमक दमक बिन्यापन के पल पर है बाकी जमीन पर उत्तर परतेष सिदी बहुत खरा झाल